Hey everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी के साथ एक रिमाइंडर शेयर करने वाला हूं जो कि aiims bsc nursing और बीएससी पैरामेडिकल के रजिस्ट्रेशन प्रोसेस से रिलेटेड है। तो 3 दिन पहले जो है मैंने एक वीडियो अपलोड करी थी जिसमें मैंने एक ऑफिशियल नोटिस के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दी थी, जिसमें ये बताया गया था कि बहुत सारे कैंडिडेट्स ने इस बार अप्लाई किया है, तो जिसकी वजह से जो है हम जो aiims bsc nursing और बीएससी पैरामेडिकल का एंट्रेंस एग्जाम है वो ऑल ओवर इंडिया में जो है कंडक्ट करवा रहे हैं। ठीक है, तो बीएससी नर्सिंग के जो है कुछ लिमिटेड शायद 12 या 14 मतलब वो थे सेंटर्स थे, और बीएससी पैरामेडिकल का सिर्फ एक ही सेंटर था जो कि दिल्ली या फिर एनसीआर रीजन में था। लेकिन बीएससी नर्सिंग के काफी सारे सेंटर्स हो गए, मतलब 40+ सेंटर्स हैं अब, और बीएससी पैरामेडिकल के भी जो है लगभग 15 से 20 सेंटर्स बनाए गए हैं। ठीक है, तो आज जो है उसकी लास्ट डेट है। इनकेस आपने अपना जो है एग्जाम सिटी अपडेट नहीं किया है, मतलब जहां पर आपको एग्जाम देना है वो सिटी को अगर आपने अपडेट नहीं करा है तो प्लीज अभी जो है रात होने से पहले पहले अपना ये वाला काम खत्म कर लेना, क्योंकि जिन्होंने ऑलरेडी रजिस्टर किया हुआ है तो उनके लिए यहाँ पर डेट इन्होंने मेंशन करी थी कि 14 अप्रैल तक जो है वो अपना यहाँ पर एग्जाम सिटी जो है नया वाला वो चूज कर सकते हैं। ठीक है, अभी मैं ये भी बताने वाला हूँ कि आप कह रहे हो कि सबमिट नहीं हो रहा है या फिर और कोई इशू आ रहा है या फिर प्रिंट नहीं हो रहा, तो उसका भी सोल्यूशन मैं अभी बताने वाला हूँ। वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना। ठीक है, तो ये चीज मैं I hope आपको क्लियर होगी होगी। तो जिसने भी अभी तक नहीं चेंज करा है बीएससी नर्सिंग या बीएससी पैरामेडिकल का, कोई भी ऐसा कैंडिडेट है, मतलब पुराना कैंडिडेट जिसने रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी पूरा कंप्लीट कर लिया है, फाइनल रजिस्ट्रेशन जिसका कंप्लीट हो चुका है, जिसने अभी तक रजिस्ट्रेशन ही नहीं किया है उसको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। वो जब रजिस्ट्रेशन करेगा, अपना फाइनल वाला रजिस्ट्रेशन करेगा, तो उसके बाद उसके पास जो है वो वाला ऑप्शन आएगा। ठीक है, एग्जाम सिटी जो नए वाले हैं वो उसके लिस्ट में शो होंगे। ठीक है, तो अब एक चीज आप ये समझ लो कि अभी जो है 14 अप्रैल आज है और आज इसकी लास्ट डेट है, तो आज आपको रात से पहले पहले ये वाला काम कर लेना है जिसने नहीं करा है। ठीक है, और बीएससी नर्सिंग के कहां कहां पर सेंटर है उस पर मैं वीडियो बना चुका हूं, उसका लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, जाके देख लेना जिसने नहीं देखा। और बीएससी पैरामेडिकल के सेंटर कहां कहां पर है उसका भी लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, वो भी आप जाकर देख लेना। तो जिसने जिस भी एग्जाम के लिए अप्लाई करा है वो वाली वीडियो जाकर देख ले, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स फिर मुझे कमेंट करके बोल रहे थे कि सर बीएससी पैरामेडिकल का तो एग्जाम सेंटर यूपी में है ही नहीं। ठीक है, तो अगर आपने वीडियो को ध्यान से देखा होता तो बीएससी नर्सिंग वाली जो मैंने वीडियो बनाई है उसमें मैंने यूपी के सेंटर्स के बारे में बताया है। ठीक है, और जो बीएससी पैरामेडिकल की मैंने वीडियो बताई है उसमें मैंने आपको कोई भी यूपी का सेंटर नहीं दिया, मैंने उसमें बताया भी है कि यूपी का इसमें कोई भी सेंटर नहीं है, लेकिन बाकी अदर स्टेट में सेंटर हैं, जैसे कि आपका क्या बोलते हैं एमपी में है और आपका वेस्ट बंगाल में है, और भी कुछ स्टेट्स हैं जहां पर पैरामेडिकल के सेंटर्स दिए गए हैं। तो जो भी चॉइसेस दिए गई हैं उसमें से अगर आपको चूज करना है तो आप कर सकते हो, और जिसको नया वाला सेंटर चूज नहीं करना तो मत करो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आपका पुराना वाला सेंटर ही रहेगा फिर। ठीक है, तो ये चीज क्लियर हो गई। और वो दोनों वीडियो देख लेना जिसने नहीं देखी, सारी इन्फॉर्मेशन आपको वहां से मिल जाएगी, ताकि आप अपने आप को पहले से प्रिपेयर कर सको कि हमें जो है सेंटर अपना कहाँ पे चूज करना है। ठीक है, तो रात होने से पहले ये काम कर लेना।
दूसरी इंपॉर्टेंट चीज कि आप जब सिटी को सबमिट कर रहे हो तो सबमिट करने के बाद जो है आप देखोगे एक मैसेज पॉपअप हो रहा है कि additional city details has been updated, इस तरीके का एक मैसेज अपडेट होगा, ठीक है। तो अगर ये मैसेज अपडेट हो गया इसका मतलब आपका काम खत्म। फिर आप ये कह रहे हो कि वो सेंटर जो है वो हमको दिख नहीं रहा है, कैसे दिखेगा? तो देखो प्रिंट जो आपका जो प्रिंट कंफर्मेशन वाला जो पेज है उसको कैसे प्रिंट लेना है। जब आपने अपना नया वाला सिटी जो है वो चूज कर लिया है तो चूज करने के बाद जो है आप क्या करोगे, उसको लॉग आउट कर दोगे और दोबारा से लॉग इन करोगे, ठीक है। या ऑटोमेटिकली आप लॉगिन वाले पेज पे पहुंच जाते हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वहीं से आप दोबारा लॉगिन करके अपने डैशबोर्ड पे आओगे। डैशबोर्ड पे आने के बाद जो है आपको वहां ऊपर जो है टोटल 7 ऑप्शंस दिख रहे होते हैं, ठीक है। 7 क्या है, वो स्टेप्स हैं, स्टेप्स ऑफ रजिस्ट्रेशन। तो 7th step जो है रजिस्ट्रेशन का वहां पे लिखा होगा प्रिंट, ठीक है, उस पर ग्रीन हो रखा होगा ऑलरेडी, ठीक है। तो वही 7th वाला जो ग्रीन मार्क है जिसके ऊपर 7 लिखा है, जहां पर प्रिंट लिखा है, उसी ग्रीन मार्क के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो है आपके सामने जो पेज आपकी स्क्रीन पे आएगा वो आपका कंफर्मेशन पेज होगा और उसमें चेक करना, उसमें आपके 2 सिटीज लिखे होंगे, ओल्ड एग्जामिनेशन सिटी और न्यू एग्जामिनेशन सिटी, ठीक है। इस तरीके से दिखा रहा है। तो कुछ कैंडिडेट्स का डाउट है कि ऐसा क्यों हो रहा है, तो देखो इसके बारे में मुझे भी कुछ ज्यादा नहीं पता कि ऐसा वो शो क्यों कर रहा है, लेकिन हाँ मतलब मैं अपने जो एक्सपीरियंस है उसके बेसिस पे मैं आपको बता रहा हूँ कि वो ओल्ड और न्यू दोनों अलग अलग क्यों दिखा रहा है उस पेज में, ठीक है। और एक चीज ध्यान रखो कि वो वाला जो आपका कंफर्मेशन पेज है उस पे उसमें जो प्रिंट का ऑप्शन आता है, जब प्रिंट पे क्लिक करोगे तो वो प्रिंट शायद प्रिंट करने के बाद जो आपके गैलरी में सेव होना चाहिए वो गैलरी में सेव नहीं हो रहा। मैंने पीसी से भी करके देखा तब भी नहीं हो रहा था, मोबाइल से भी नहीं हो रहा है, ठीक है। तो आपको करना क्या है, वो कंफर्मेशन पेज का स्क्रीनशॉट लेके अपने पास सेव करके बहुत अच्छे से रख लेना, क्योंकि फ्यूचर में वो आपकी काउंसलिंग के बाद जब आपका एडमिशन होता है तब वो मांगा जाता है, ठीक है। तो वो आपको क्या करना है, स्क्रीनशॉट लेके रख लेना है। और साथ ही मैंने क्या चीज बताई, मैं क्या बता रहा था कि ओल्ड और न्यू जो एग्जाम सिटी है वो दोनों दिखा रहा है। वो इसलिए दिखा रहा होगा क्योंकि क्या है कि सपोज पहले आपने कोई और सेंटर चूज करा, उसके बाद आपने न्यू एग्जामिनेशन सेंटर चूज करा, तो ये है कि मतलब AIIMS वालों के पास ये प्रूफ रहे कि आपने जो है पहले ये वाला एग्जाम सेंटर चूज किया था, उसके बाद ये वाला किया है, ठीक है, ताकि बाद में आप कहीं उनसे ये ना बोलो कि भाई मैंने तो ये नया वाला एग्जामिनेशन सेंटर चूज किया ही नहीं है, ठीक है, मैंने तो पुरानी वाली लिस्ट में से ही किया था, ठीक है। तो वो हो सकता है इसलिए वो दोनों दिखा रहा हो, तो उसके लिए टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और यहाँ पर उन कैंडिडेट्स के लिए भी इंफॉर्मेशन है जो कैंडिडेट्स न्यू फॉर्म फिल कर रहे हैं या करने वाले हैं अभी। तो 20 अप्रैल लास्ट डेट है, 20 अप्रैल तक आपको बेसिक रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन वगैरह कैसे करना है उस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई है, उसका लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, वो वाली वीडियो पूरी एक बार देख लेना, ठीक है। तो उसमें मैंने सारी डिटेल बताई कि रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस जो वो किस किस तरीके से करना है, फोटो वगैरह किस तरीके से अपलोड करना है, वो सारी इन्फॉर्मेशन उस वीडियो में, तो उसका लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा जो अभी रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं। अब जो कैंडिडेट नया रजिस्ट्रेशन करेंगे उन्हें न्यू एग्जामिनेशन सेंटर के जो मतलब न्यू एग्जामिनेशन सिटी जो है उसके ऑप्शन नहीं दिखाई देंगे, ठीक है। जब आप अपना पेमेंट करोगे, पेमेंट करने के बाद जब आपको पास सिटी सेलेक्ट करने का ऑप्शन आता है तो उसमें वो पुराने वाले ही आपको एग्जाम सिटी दिखाएगा। उसमें से आप अपना जो है जो भी नियरेस्ट है वो आप चूज कर लेना, ठीक है। वो चूज करने के बाद आपके पास प्रोसीड का ऑप्शन आएगा, प्रोसीड पे क्लिक करना। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद आपके पास वो कंफर्मेशन पेज आ जाएगा। कंफर्मेशन पेज के नीचे प्रिंट लिखा होगा, बस प्रिंट पे क्लिक कर देना। ये प्रोसेस एक बार पूरा खत्म करने के बाद वापस से दोबारा लॉग इन करके फिर जो आपके पास ऑप्शन आएगा new examination city centre update, इस तरीके का जो वो आ रहा था, मैंने बताया था जो लिंक है जहां से आपको new examination city centre select करना है, उस पर फिर से क्लिक करना और फिर से उस पर क्लिक करने के बाद जो है अपने नए वाले एग्जामिनेशन सेंटर चूज कर लेना, ठीक है। वो चूज करने के बाद दोबारा से लॉग आउट करोगे और दोबारा से जैसे मैंने भी बताया था 7th वाला जो स्टेप है उस पर क्लिक करके प्रिंट वाला पेज, कंफर्मेशन पेज खुल जाएगा। उस पेज में आपके ओल्ड एग्जामिनेशन सिटी और न्यू एग्जामिनेशन सिटी दोनों दे रखे होंगे, ठीक है। तो वो दोनों दे रखे होंगे और वो वाले पेज का स्क्रीनशॉट लेके अपने पास संभाल के रख लेना, ठीक है। तो AIIMS वाले क्या कर रहे हैं, जो न्यू कैंडिडेट अभी रजिस्ट्रेशन कर भी रहा है तो उसको भी ओल्ड सिटी पहले चूज करना पड़ रहा है और वो पूरा प्रोसेस खत्म करने के बाद उसको न्यू सिटी जो है वो अपडेट करने पड़ रहे हैं, ठीक है। तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं कि मेरे में तो ऑप्शन दिखाई नहीं रहा है, ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा। तो इस तरीके से कुछ प्रोसेस चल रहा है, ठीक है। और इसके बाद भी कोई डाउट हो तो मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो, इंस्टाग्राम का लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। तो अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ जरूर लाइक कर देना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो। इसके रिगार्डिंग फ्यूचर में और भी जो इन्फॉर्मेशन होगी वो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। Okay, so thank you and have a nice day.